इस पूरे हफ्ते राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली समेत पूरे उत्तर भारत में ठंड से राहत मिली। दिन में गुनगुनी धूप खिलने से लोगों ने राहत की सांस ली। वहीं मध्य और पश्चिमी भारत में भी सर्दी का प्रकोप कम रहा। हालांकि लोगों को सुबह और शाम ठंड का एहसास हुआ। वहीं अगर आप ऐसे में सोच रहे हैं कि गर्म कपड़े, रजाइयां और कंबल धुलकर रखने का वक्त आ गया है, तो आप गलत हैं। अमूमन ये मान्यता रहती है कि मकर संक्रांति के बाद मौसम साफ होता है, धूप खिलती है और ठंड धीरे धीरे कम होने लगती है। हालांकि इसी बीच मकर संक्रांति के बाद IMD ने मौसम के लिए पूर्वानुमान जारी किया है, जिसके मुताबिक पंद्रह जनवरी से लेकर बीस जनवरी तक वापस कड़ाके की ठंड पड़ने वाली है। मौसम विभाग के मुताबिक जम्मू कश्मीर और आसपास के इलाके में बना हुआ पश्चिमी विक्षोभ आगे की ओर बढ़ रहा है। वहीं प्रेरित चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र उत्तरी राजस्थान पर बना हुआ है, जिससे अनुमान लगाया जा रहा है कि आने वाले वक्त में अभी तक की सबसे प्रचंड ठंड पड़ सकती है। इतना ही नहीं, उत्तर भारत के कई हिस्सों में तापमान शून्य से माइनस चार डिग्री तक जा सकता है। अनुमान है कि धूप न होने से दिन में भी कपकपी छूट सकती है। तेज ठंड के साथ ही घने कोहरे की मार भी लोगों को परेशान करेगी और इस दौरान विजिबिलिटी घटकर पचास मीटर रह सकती है। हरियाणा, पंजाब, Delhi एन सी आर, चंडीगढ़ और यूपी के कई इलाकों में चौदह से सत्रह जनवरी के बीच घना कोहरा होने की संभावना है। दूसरी ओर पहाड़ी क्षेत्रों में लगातार बर्फबारी जारी है। कश्मीर घाटी की बात करें तो यहाँ पर पिछले दो दिनों से लगातार बर्फबारी हो रही है। हिमपात के चलते पूरी कश्मीर घाटी में रात का तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस से भी नीचे चल रहा है। जम्मू कश्मीर में जहां ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फ गिर रही है, वहीं मैदानी इलाकों में रुक रुक कर बारिश हो रही है। मौसम विभाग की ओर से आज भी हिमाचल, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड और सिक्किम में बारिश और बर्फबारी की संभावना जताई गई है। वहीं मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले दिनों में कई सारे वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक के बाद एक आएंगे। ये डिस्टर्बेंस जब पहाड़ों में होते हैं तब तो मैदानी इलाकों में तापमान सामान्य से ऊपर चला जाता है, क्योंकि हवा की दिशा गर्मी बढ़ाने वाली होती है। लेकिन पहाड़ों में बर्फबारी खत्म होने के साथ ही हवा की दिशा भी बदलती है और सर्दी बढ़ जाती है। इसलिए लगातार आ रहे पश्चिमी विक्षोभों की वजह से तापमान में भी उतार और चढ़ाव का सिलसिला पूरी जनवरी जारी रहने वाला है। बहरहाल प्रचंड सर्दी के इस अलर्ट के बीच अपने और अपने परिवार का पूरा ध्यान रखें और बहुत जरूरी होने पर ही घर से बाहर निकले। फिलहाल इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों और मौसम से जुड़ी ताजा अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें India public khabar के यूट्यूब चैनल को। बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।